नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, मंगल की प्रवृत्ति बहुत ही उग्र मानी जाती है। मंगल की पूजा करने से धन, वैभव, सुख, शांति, समृद्धि सब कुछ प्राप्त सहज रूप से ही हो जाता है। अगर हमारे जीवन में अमंगल आ जाए तो हमारा जीवन बेहद ही कष्टों से गुजरता है। इसीलिए जितना हो सके अपने जीवन में मंगल को प्रसन्न रखने की कोशिश करें। दोस्तों, वैसे भी मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है और साथ ही मंगल देव को समर्पित है। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि मंगलवार के दिन ऐसे कौन से कार्य हैं जिन्हें हमें नहीं करना चाहिए, जिन्हें करने से हमें बचना चाहिए। साथ ही ऐसी वह कौन सी चीज है जिसे अगर आप किसी गरीब व्यक्ति को दे देते हैं तो आपकी मुंह मांगी इच्छा तक भी पूरी हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा ही धनवान बने रहें, हमेशा ही आपके घर में अन्न धन की कोई कमी ना हो, आपके पास अगर इस वक्त धन नहीं भी है तो आपको धन की प्राप्ति हो जाए, तो एक बार इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें और साथ ही कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली एक बार अवश्य लिख दें ताकि आपके ऊपर हनुमान जी की कृपा सदैव बरसती रहे। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को, इस जानकारी को व्यर्थ न जाने दें, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि अगर आपकी ये जानकारी आज अगर आपसे व्यर्थ चली गई, मिस हो गई, तो आपको दोबारा दोबारा आपको देखने को भी ना मिले। क्योंकि दोस्तों कोई भी जानकारी हो सकता है आज नहीं तो कल आपके कार्य काम जरूर आ जाए। कोई भी जानकारी कभी व्यर्थ नहीं जाती है, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। हो सकता है आपको नहीं तो आपके किसी आसपास आपके दोस्त या रिश्तेदार को इसकी जरूरत पड़ जाए, इसीलिए आप हो सके तो वीडियो को शेयर भी करें, अन्यथा आप वीडियो को पूरा अंत तक देख लें ताकि आपको जानकारी पूर्ण हो सके। दोस्तों, भूमिपुत्र कहे जाने वाले मंगल देव के लिए कहा जाता है कि मंगलवार के दिन कभी भी भूमि की खुदाई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया कि मंगल भूमिपुत्र कहे जाते हैं, क्योंकि धरती माता के ही पुत्र हैं मंगल देव, इसीलिए धरती का यानी कि जमीन का लेन देन या फिर उसकी खुदाई बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। इससे दोस्तों मंगल दोष लगता है। साथ ही मंगलवार के दिन काले रंग की वस्तु खरीद करके नहीं लानी चाहिए, क्योंकि काला रंग शनिदेव को प्रस्तुत करता है और शनिदेव और मंगलवार मंगलदेव आपस में घोर शत्रु है और इससे दोस्तों घोर पाप भी लगता है, साथ ही शनिदेव भी रुष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, अक्सर लोग आपने देखा होगा कि मंगलवार के दिन मांस मदिरा आदि का सेवन नहीं करते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसा करने से मंगल दोष अवश्य लगता है। दोस्तों, मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है, भगवान श्री राम जी का उनके सेवा पानी सेवा आदि करने का ये दिन कहा जाता है। इस दिन अगर आप मांस मदिरा आदि का सेवन करते हैं तो आपके घर में अमंगल आने लगता है। दोस्तों, मंगलवार के दिन आपको बाल नाखून नहीं काटने चाहिए, साथ ही आपको शेविंग आदि भी नहीं करानी चाहिए। नाखून काटने का अगर कोई किसी ने उपाय बताया है, टोटका बताया है, या फिर आप किसी विशेष उपाय के लिए कर रहे हैं, मनोरथ को पूर्ण करने के लिए किसी विद्वान के द्वारा बताए गए उपायों में समर्पित आप नाखून आदि का या बाल का कोई उपाय कर रहे हैं तो आप बाल, नाखून आदि कटवा सकते हैं, काट सकते हैं या उपाय कर सकते हैं, केवल उपाय करने के लिए। लेकिन आपको वैसे कभी भी अपने रोज़मर्रा में नाखून आदि कभी भी नहीं काटने चाहिए, क्योंकि इससे दोस्तों मंगल दोष लगता है और मंगल दोष लगने पर रक्त संबंधी बीमारी और चर्म रोग लग जाता है। दोस्तों, महिलाओं को व पुरुष को इस दिन यानी कि मंगलवार के दिन कभी भी काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। इसकी जगह पर आप केसरिया रंग, संतरिया रंग या फिर लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए, भगवे रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे दोस्तों मंगल देव की प्रसन्नता के साथ साथ आपके ऊपर मंगल देव का आशीर्वाद आता है और आपके जीवन में सदैव मंगल ही होता है। मंगल देव जब आपके ऊपर प्रसन्न होते हैं तो आपको धन व वैभव से परिपूर्ण बनाते हैं। तो दोस्तों अब आपको बताते हैं कि मंगलवार के दिन या मंगल के दिन मंगल देव को प्रसन्न करने के लिए आपको वह कौन सा उपाय करना चाहिए, खासतौर पर मंगलवार के दिन या फिर आप किसी भी दिन कर सकते हैं। मंगल देव को प्रसन्न करने के लिए वह कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे मंगल देव प्रसन्न होकर के आपके जीवन में धन, वैभव, खुशियां आदि ला सकते हैं। धन धान्य से आपको और आपके परिवार को, आपके घर को परिपूर्ण बना सकते हैं। दोस्तों साधारण से उपाय बताएंगे दोस्तों आपको। आपको मंगलवार के दिन लाल रंग की दालों का सेवन अवश्य करना चाहिए, इससे मंगल की कृपा प्राप्त होती है। और अगर आपके जीवन में मंगल से आपको कोई परेशानी चल रही है तो आप मंगल के लिए दान करें। इसमें आप लाल रंग की दालों का, लाल रंग की चीजों का दान करें। साथ ही अगर आप छोटे बच्चों को दान करते हैं तो ये और भी उत्तम है। इसलिए आप लाल रंग की चॉकलेट का दान करें तो ये बहुत ही उत्तम है, क्योंकि बच्चों को चॉकलेट बहुत पसंद होती है। अब अगर आप बच्चों को लाल रंग की चॉकलेट का दान करते हैं तो आपके ऊपर से मंगल की जो कुदृष्टि है वो हटने लगती है। और अगर आप इतना भी नहीं कर सकते हैं, आपके लिए ये सब करना कठिन है, तो आप किसी भी नजदीक के हनुमान मंदिर में आप एक लाल रंग की ध्वजा को अवश्य ही भेंट दें। इससे दोस्तों आपके घर में धन वैभव की बढ़ोतरी होती है। साथ ही धन दाने से आपका नोट, नोटों से आपका पर्स सदैव भरा रहता है, घर की तिजोरियां भरी रहती है। ये छोटे छोटे उपाय मात्र कर लेने से मंगल देव की कृपा और हनुमान जी की संपूर्ण कृपा आपके ऊपर बरसने लगती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मैं इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।